सर्वे भवन्तु सुखिनः। रंगों के त्योहार होली पर विशेष। भाग माइनस बारह। जो गुरु उपदेश के अनुरूप हो ग्रहण करें। अंगुलिमाल डाकू था। भगवान बुद्ध के संपर्क में आया और उनकी वाणी, उनके तेज से प्रभावित होकर हिंसक से अहिंसक बन गया। अंगुलिमाल लोगों को लूटता था, उनकी हत्या कर देता था और उनकी उंगली काटकर अंगुलियों की माला बनाकर पहनता था। एक दिन भगवान बुद्ध उसके क्षेत्र से गुजरे। अंगुलिमाल तलवार लेकर उनके पीछे दौड़ा, पर उनकी दिव्यता के कारण उन्हें पकड़ नहीं सका। थककर उसने कहा, रुको। बुद्ध रुक गए और बोले, मैं तो कब का रुक गया, पर तुम कब ये हिंसा रोकोगे? अंगुलिमाल ने कहा, मैं सबसे शक्तिशाली हूँ, जो कुछ है मेरे हवाले कर दो। बुद्ध ने कहा, सिद्ध करो कि तुम सबसे शक्तिशाली हो। तुम पेड़ से दस पत्तियां तोड़कर लाओ। फिर कहा, अब इन पत्तियों को वापस पेड़ पर लगा दो। अंगुलिमाल ने कहा, टूटे हुए पत्ते कभी वापस नहीं लगते। तो बुद्ध ने कहा, जब इतनी छोटी सी चीज को वापस नहीं जोड़ सकते तो तुम सबसे शक्तिशाली कैसे हुए? यदि तुम जोड़ नहीं सकते तो कम से कम उसे तोड़ो मत। यदि जीवन नहीं दे सकते तो मृत्यु देने का भी तुम्हें कोई अधिकार नहीं है। अंगुलिमाल को अपनी गलतियों का एहसास हुआ और वह बुद्ध का शिष्य बन गया। बहुत बड़ा भिक्षु बना। अंगुलिमाल सुधरा तो ऐसा सुधरा कि लोगों ने उसे इतना मारा कि उसके शरीर से, उसके मुंह से खून निकल आया। लेकिन शक्तिशाली होते हुए भी उसने किसी को नहीं मारा। और उसके सुधरने का सबसे बड़ा परिणाम यह हुआ कि एक बार उसने देखा कि एक महिला प्रसव पीड़ा से कराह रही थी, चिल्ला रही थी। दृश्य देखकर अहिंसक बने अंगुलिमाल का हृदय द्रवित हो गया। वह भगवान बुद्ध के पास पहुंचा और उस महिला की व्यथा सुनाई। भगवान बुद्ध ने कहा कि तुम वहां पर जाओ और कहो कि मैंने यदि पुण्य कर्म ही किए हैं तो इस महिला का प्रसव शांति से हो जाए। अंगुलिमाल ने कहा कि भगवान, मैंने तो बहुत सारे पाप भी किए हैं। तब भगवान बुद्ध ने कहा कि तुम कहना कि यदि मैंने अंगुलिमाल से अहिंसक बनने के बाद केवल पुण्य कर्म ही किए हो तो इस महिला का प्रसव शांति से हो जाए। अंगुलिमाल का पुण्य कर्म काम आया। जो महिला चिल्ला रही थी, कराह रही थी, शांति के साथ उसका प्रसव संपन्न हुआ। लगातार तेरह।